ग्रोथ देखिए कितना ज़्यादा है। अदरक में सिर्फ दो चीज़ें मिलाकर 10 मिनट के लिए लगाया था और जितने भी कान के साइड में बाल थे एक्स्ट्रा वो सारा क्लीन हो गया है। लाइव रिजल्ट आप सभी देख सकते हैं। अदरक के साथ अगर आप ये चीज़ें मिलाकर लगाते हो तो ज़िंदगी में कभी भी आपको पार्लर नहीं जाना पड़ेगा। जी हाँ, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। अदरक में जो भी चीज़ें हम मिक्स करेंगे वो तुरंत अनचाहे बालों को क्लीन करेगा, प्लस उसकी ग्रोथ भी पूरी तरह से ख़त्म कर देगी। नहीं यकीन हो रहा होगा, चलिए देख लेते हैं। आज का वीडियो अगर आप थोड़ा सा भी देख लेती हैं तो नेचुरल चीज़ों पे आपको इतना ज़्यादा विश्वास हो जाएगा और आप इसे तुरंत अप्लाई करेंगी। बस थोड़ा सा टाइम दीजिए, तो हम ज़्यादा टाइम पास नहीं करते हैं। चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं और देख लेते हैं कि जो बनाने का प्रोसेस है वो थोड़ा सा अलग है, तो ध्यान से आपको देखना पड़े। सबसे पहले हम यहाँ पे अदरक लिए हैं। अदरक को पानी से धुल लेना है। धुलने के बाद हम यहाँ पे थोड़ा सा ही टुकड़ा लिए हैं, क्योंकि इस सलूशन को बनाकर हम रखेंगे नहीं, तो थोड़ा सा बनाएंगे कि एक बार में ख़त्म हो जाए। तो बिल्कुल थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा हम यहाँ पे लिए हैं। पानी से धुलने के बाद इसका जो छिलका है उसे भी हमें रिमूव कर लेना है, ठीक है। छिलका हमें बिल्कुल भी नहीं चाहिए। उसके बाद आपको क्या करना है कि इसे आपको अच्छे से कद्दूकस करना है। तो कद्दूकस भी कर सकती हैं आप, या तो आप मिक्सी के जार में डालकर चला भी सकती हैं, लेकिन उसमें उतना अच्छा पेस्ट बन नहीं पाएगा क्योंकि ये बहुत कम है। तो एक और आप काम कर सकती हैं, सिलवट्टा आपके पास होगा तो उस पर भी इसका बारीक पेस्ट बना लीजिएगा, जिससे कि इसका जो रस है, इसके अंदर जो जूस है आराम से निकल जाए। तो जो भी प्रोसेस आपको आसान लगे आप यहाँ पे फॉलो कर सकती हैं। विटामिन ई से भरपूर एक छोटी सी चीज़ आपके शरीर से अनचाहे बाल को ऐसे क्लीन करेगा। उसके लिए आपको बस थोड़ा सा टाइम देना है और थोड़ा सा मेहनत करना है इसके पीछे, ठीक है, ज़्यादा नहीं, बस 10 से 15 मिनट। तो अभी हम यहाँ पे जो अदरक था उसे कद्दूकस कर लिए हैं, आप लोग देख सकते हैं। क्या करना है कि इसका जो पूरा रस है हम रिमूव कर लेंगे, अलग से निकाल लेंगे एक बाउल में। इसके रस में बहुत सारी प्रॉपर्टीज होती है जो हमारे स्किन के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। स्किन को हमें चाहिए भी, कम से कम वीक में एक बार हमें अपने स्किन को इस तरह का सलूशन ज़रूर देना चाहिए ताकि स्किन हेल्दी रहे और शरीर पे जो अनचाहे बाल है वो भी ख़त्म हो। नेचुरल तरीके से अगर आप facial hair को क्लीन करेंगी तो उसकी जो ग्रोथ है कम होगी, लेकिन वहीं पे अगर आप थ्रेडिंग वैक्सिंग का सहारा लेती हैं तो बाल तो बहुत ज़्यादा बढ़ के आएगा, प्लस आपके स्किन को भी काफ़ी ज़्यादा वो लूज करेगा। आप लोग से बातें करते करते हम यहाँ पे अदरक का जो रस है निकाल लिए हैं। इसके पहले भी एक वीडियो शेयर की थी जो कि आप लोग को बहुत पसंद आया था और उस रेमेडी को बहुत सारे लोगों ने ट्राई किया और सच में यकीन मानिए बहुत अच्छा था। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी।
अब अदरक के रस में हम कौन सी ऐसी चीज़ें मिक्स करने वाले हैं, तो यहाँ पे वीडियो को आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, क्योंकि अगर थोड़ा सा भी इधर उधर आप करती हैं, कोई भी चीज़ आप मिस करती हैं इसमें, तो हो सकता है कि ये आपके फेस पे बिल्कुल भी काम ना करे। तो घर में बैठ के आप इस सोल्यूशन को अपने फेस पे अप्लाई कर सकती हैं, जो कि आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। इसमें भी काफ़ी सारा स्टार्च होता है। अदरक का जो रस था उसे हम साइड में रख दिए हैं सिर्फ तीन से चार मिनट के लिए। और यहाँ पे हम एक सोल्यूशन तैयार करने वाले हैं, जो कि है फिटकरी का क्रीम। जी हाँ, हम यहाँ पे फिटकरी का क्रीम तैयार कर रहे हैं, जो कि आप लोग देख सकते हैं कि कितना आराम से बन रहा है। आप यहाँ पे कोई भी पत्थर ले लीजिएगा, अगर छोटा साइज का पत्थर हो तो वो भी ले सकती हैं, नहीं है तो जो मसाला पीसने वाला सिलवट्टा होता है उस पे भी आप थोड़ा-थोड़ा गुलाब जल ऐड करते रहिएगा और घिसते रहेंगी तो काफ़ी फाइन आपको क्रीम मिल जाएगा। हमें यहाँ पे फिटकरी नहीं लेना है, मतलब कि फिटकरी का पाउडर नहीं लेना है, हमें फिटकरी का क्रीम लेना है। इसके भी फायदे आगे मैं आप लोग को बताऊंगी कि क्यों क्रीम हमें लेना है। क्रीम बनाने का आसान तरीका मैं आप लोग को दिखा रही हूँ, जो कि आप इसे फॉलो कर सकती हैं। थोड़ा सा फिटकरी लीजिए, गुलाब जल में ऐड करके उसे घिसेंगी तो वाइट क्रीम आपको मिल जाएगा। फिटकरी में एक कसैला पदार्थ होता है, उसके फायदे आप सभी को पता है, नहीं पता होगा, क्योंकि बहुत सारे लोग फिटकरी अप्लाई ही नहीं करते हैं। फिटकरी के अनेकों फायदे हैं, लेकिन इसका जो कसैला पदार्थ होता है ना, आप सब नोटिस किए होंगे कि जब फिटकरी हम अपने स्किन पे लगाते हैं तो स्किन थोड़ा सा टाइट लगता है, प्लस स्किन थोड़ा सा मतलब ड्राई भी होता है। तो कसैला पदार्थ जो होता है वो हमारे स्किन से जो ऑयल होता है उसे खींच लेता है। तो जिनका स्किन ऑयली है उनके लिए तो काफ़ी अच्छा है, पर जिनका स्किन ड्राई है वो लोग इसमें कोकोनट ऑयल मिक्स करके लगा सकते हैं। तो अभी हम यहाँ पे जो फिटकरी का क्रीम था तैयार कर लिए हैं, आप लोग देख सकते हैं। अब ये जो क्रीम है ना, सिर्फ हमें आधा स्पून ही चाहिए, ज़्यादा नहीं लेना है। और देखिए कितना सारा स्टार्च बैठ गया है अदरक में। तो हम यहाँ पे जो क्रीम था इसी में मिक्स कर दे रहे हैं। एक एक प्रोसेस मैं आप सभी को दिखा रही हूँ, तो बाद में कमेंट करके मत पूछिएगा कि ये कैसे तैयार करना है। वैसे भी अगर आपका कोई सवाल हो इस रेमेडी को लेकर के तो आप पूछ सकती हैं। अदरक का रस है, प्लस इसमें हम फिटकरी ऐड किए हैं। अब इसमें जो तीसरे इंग्रेडिएंट हम लेने वाले हैं उसे दिखाने से बताने से पहले आप लोग से छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर ये वीडियो आप सभी को पसंद आती है, अच्छी लगती है तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नहीं हुए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकती हैं, जो कि बिल्कुल फ्री है। फिटकरी में एंटीबैक्टीरियल से लेके एंटीसेप्टिक गुणों से भरपूर होता है, जो कि हमारे स्किन को सुरक्षित रखता है, प्लस हमारे फेस पे जो पिंपल्स निकलते हैं उसे भी आने से रोकता है और हमारे शरीर से अनचाहे बाल को भी आराम से रिमूव कर देता है। यहाँ पे जो तीसरी चीज़ हम ले रहे हैं ग्लिसरीन। बहुत सारे लोग परेशान हो रहे होंगे कि ग्लिसरीन किस तरीके से बाल को हटाएगा, तो बने रहिए डियर, एक एक प्रोसेस मैं आप लोग को दिखा दे रही हूँ। यहाँ पे एक स्पून भर के ग्लिसरीन लेना है, जो कि इस सर्दियों के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। उसके बाद आपको यहाँ पे ग्लिसरीन ऐड करने के बाद इसमें जो हम ले रहे हैं सिंपल सा पाउडर, जो कि सभी के किचन में इजीली मिल जाता है, जिसका कि पकोड़ा बनता है, कढ़ी बनता है। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही गेस किया है। बेसन, जो चने का दाल होता है, जो पीला वाला दाल होता है ना चने का, उसका आटा बनता है, उसी को हम बेसन बोलते हैं। बेसन हमारे स्किन के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है, फ़ायदेमंद होता है। बेसन एक पुराना इंग्रेडिएंट है, पुराने ज़माने से यूज होता आ रहा है स्किन को डीपली क्लीन करने के लिए, प्लस हमारे स्किन पे जितना भी डेड सेल्स मैल होता है उसे क्लीन करता है। बेसन इसमें हम इसलिए ऐड किए हैं ताकि इसका जो बाइंडिंग है थोड़ा सा टाइट हो, नहीं तो आप ऐसे ही इस सोल्यूशन को रात को अप्लाई कर सकती हैं। जैसे कि फिटकरी का क्रीम है, अदरक का रस है और ग्लिसरीन, तीनों को भी आप अप्लाई कर सकती हैं। पर बेसन थोड़ा सा हम इसमें ऐड करेंगे तो इसका जो थिकनेस है बढ़ जाएगा, थोड़ा थिक हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए बिल्कुल मटर के दाना के बराबर है, देखिए कोलगेट हम ले रहे हैं, वाइट कोलगेट, और इतना आप अपने फेस पे अप्लाई करेंगी बिल्कुल भी वो नुकसान नहीं करेगा। तो बिल्कुल थोड़ा सा आपको यहाँ पे कोलगेट ऐड कर देना है, क्वांटिटी बहुत कम है। कोलगेट भी काफ़ी अच्छा रहता है हमारे फेस के लिए, जो कि बाल को भी हटाता है और हमारे स्किन के रंग को भी क्लीन करता है। यहाँ पे हम थोड़ा सा गुलाब जल लिए हैं, जो कि मुझे थिक लग रहा था, हमें बहुत ज़्यादा इस सोल्यूशन को थिक नहीं करना है, तो गुलाब जल हम यहाँ पे थोड़ा सा आधा स्पून इसमें ऐड किए हैं। उसके बाद आपको क्या करना है कि इसे स्पून से अच्छे से फेंटना है, मिक्स करना है, ताकि जो भी चीज़ें आप इसमें ऐड की हैं वो आपस में मिक्स हो जाए। वीडियो में लाइव रिजल्ट आप लोग को मैं शुरू में ही दिखा दी हूँ कि कितना अच्छा ये काम किया है। तो इसके लिए तो एक लाइक बनता है, तुरंत वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिए। वीडियो में इतना खो जाते हैं कि आप लोग लाइक भी नहीं करते हैं, तो प्लीज़ एक लाइक का बटन दबा दीजिए, काफ़ी ज़्यादा हम लोग को खुशी मिलता है।
मिक्स करने के बाद इसे हम रख देंगे सिर्फ दो मिनट के लिए ताकि ये अच्छे से फूल जाए, सेट हो जाए। तो चलिए दोस्तों, अब देख लेते हैं कि जो लगाने का तरीका है वो क्या है। अभी मैं जो पहली वाली वीडियो शेयर की थी जिसमें कि अदरक का हम यूज किए थे, कान के दूसरे वाले साइड में जो बाल था उसे मैं क्लीन करके आप लोग को रिजल्ट दिखाई थी, पर इधर का बाल मैं ऐसे ही छोड़ दी थी। तो मैं इसी को आज क्लीन करने जा रही हूँ और आप लोग ग्रोथ देख सकते हैं। हर किसी के फेस पे हेयर्स होता है, मेरे फेस पे भी है लेकिन थोड़ा कम है। तो आज हम इसी को क्लीन करके आप लोग को दिखाने वाले हैं। तो सबसे पहले अपने स्किन को क्लीन कर लीजिएगा और ये जो सोल्यूशन है थिक लेयर में आपको अच्छे से लगाना है, खास करके जहाँ पे बाल है उस एरिया को आपको कवर करना है, ठीक है। देखिए इधर का बाल मैं क्लीन करके आप लोग को दिखाई थी, बिल्कुल भी हेयर्स नहीं है, क्लीन हो गया है। आएगा बाल लेकिन बहुत कम आएगा और थोड़ा लेट से भी निकलेगा, फिर मैं आप लोग को दिखाऊंगी। बहुत सारे लोग नेचुरल चीज़ों पे विश्वास नहीं करते हैं, उनको ऐसा लगता है कि ये काम नहीं करता है। काम करता है जी, बस आपको थोड़ा सा टाइम देना है और अच्छे से जानकारी लेना है। प्रोसेस बाय प्रोसेस मैं इसलिए आप लोग को दिखाती हूँ, बताती हूँ, ताकि आपको अगर नेचुरल चीज़ों पे विश्वास ना हो, आप नेचुरल चीज़ों के बारे में उतना आपको जानकारी ना हो। तो अभी हम इसे अच्छे से इस सोल्यूशन को लगा रहे हैं। बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि इसे तो हम अपने फेस पे नहीं लगा सकते, इसमें तो अदरक पड़ा है। जी, अदरक का फेस पैक बहुत सारे लोग अपने फेस पे लगाते हैं, उनके लिए नहीं है जिनका स्किन सेंसिटिव है। सेंसिटिव स्किन वाले प्लस जिनके फेस पे पिंपल्स है, वो लोग इस रेमेडी को बिल्कुल भी ना लगाएं, क्योंकि ये थोड़ा स्ट्रॉन्ग पैक है। बाकी अगर आपका स्किन नॉर्मल है तो आप लगा सकती हैं। एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आता है, जब भी मैं पास से वीडियो शूट करके आप लोग के साथ शेयर करती हूँ तो बहुत ज़्यादा एक क्वेश्चन आता है कि आपके आँख के आसपास झुर्रियाँ बिल्कुल भी नहीं है, आप क्या लगाते हो? ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आता है। तो अगर आप लोग कहेंगे तो मैं इस पे वीडियो शेयर कर दूंगी। देखिए मेरे आँख के आसपास बिल्कुल भी झुर्रियाँ की प्रॉब्लम नहीं है, पूरे फेस पे नहीं है, और ऐसा नहीं है मतलब एज भी है लेकिन झुर्रियाँ बिल्कुल भी नहीं है। तो जो मैं अपने फेस पे लगाती हूँ, आप लोग कहेंगे तो मैं इस पे एक डिटेल वीडियो शेयर करूँगी। आप लोग देखते ही नहीं हैं तो इसलिए मैं नहीं बताती हूँ। तो इसे लगाकर हम छोड़े थे कम से कम पंद्रह मिनट के लिए, पंद्रह सोलह मिनट काफ़ी होगा, ठीक है, इतना टाइम देना ही देना है। और देखिए जब भी आप इसे लगा रही हैं तो थोड़ा सा आपकी स्किन पे इचिंग होगा, तो इसे परेशान मत होइएगा। तो अभी हम यहाँ पे एक कॉटन को गीला करके ले लिए हैं और क्लीन करने जा रहे हैं। तो आप लोग रेडी हो जाइए, जब क्लीन करेंगे तो आप लोग रिजल्ट देखिएगा कितना खूबसूरत इसका जो रिजल्ट है आया है। कॉटन पूरी तरह से क्लीन है, बस पानी से हम गीला किए हैं ताकि ये जो सोल्यूशन है आराम से निकल जाए।
ये देखिए, जैसे थोड़ा सा स्किन को टाइट कर लीजिएगा बाल के उल्टे डायरेक्शन में आपने देखिए क्लीन करना है। क्या बात है, सच में जितने भी बाल थे सारा इसमें आ गया है। ये देखिए, अभी मैं पास से भी आप लोग को दिखा दूंगी तो आप लोग अच्छे से देख पाएंगे। सबसे पहले स्किन पे ही आप देख लीजिए कि स्किन कितना साफ लग रहा है इसे लगाने के बाद। बाकी आप लोग देख सकते हैं रिजल्ट यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ। इसे हर एक एज के लोग लगा सकते हैं, बस बच्चे इसे ना लगाएं, जिनका स्किन सेंसिटिव है वो लोग ना लगाएं, जिनके फेस पे पिंपल्स एक्ने की समस्या है वो लोग ना लगाएं, ठीक है। बाकी अगर आप तीस पार कर चुकी हैं तो ये रेमेडी आपके लिए बेस्ट है, आप इसे लगाइएगा। वीक में सिर्फ आपको एक बार अप्लाई करना है और अगर आप रोज़ कर सकती हैं तो रोज़ भी कर सकती हैं, फ़िलहाल वीक में एक बार ही करिएगा, बहुत ही अच्छा है, काम करेगा। वैसे भी बाल की ग्रोथ बहुत कम ही होती है। तो अभी हम यहाँ पे अपर लिप्स के बाल को भी क्लीन कर रहे हैं। मैं पूरे फेस पे अप्लाई नहीं की हूँ, कान के साइड में थोड़ा सा हेयर्स की प्रॉब्लम होती है और upper lip पे, चिन एरिया पे। तो अभी मैं डायरेक्ट पानी से मत धुलिएगा, सबसे पहले आप यहाँ पे कोई भी कपड़ा लेकर क्लीन कर सकती हैं, उसके बाद से फिर आप पानी से धुलिएगा। तो अभी हम यहाँ पे इसे अच्छे से क्लीन कर ले रहे हैं। ये देखिए स्किन कितना साफ लग रहा है। इतना डीपली जानकारी आपको कोई भी नहीं देता है, तो आप इस फैमिली का हिस्सा बन जाइए। रिक्वेस्ट कर रही हूँ, जो कि आपको यहाँ पे यूज किया हुआ ही घरेलू नुस्खा देखने को मिलेगा। जो मैं अपने फेस पे लगाती हूँ वही आप लोग के साथ में शेयर भी करती हूँ, तो बन सकती हैं, जो कि बिल्कुल आसान है, इजी है। बस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना है। I hope आप लोग को ये वीडियो पसंद आई हो, अच्छी लगी हो, लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर न्यू है, मुझे पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे देखना चाहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली में, दोस्तों में, रिश्तेदारों में, सभी के पास शेयर ज़रूर करिएगा, क्योंकि facial hair एक ऐसी समस्या है जिससे कि बहुत सारी मेरी बहनें, बहुत सारी मेरी जो गर्ल होती हैं वो बहुत ज़्यादा परेशान रहती हैं। महिलाओं के साथ साथ पुरुष लोग भी परेशान रहते हैं। एक चीज़ मैं आप लोग को यहाँ पे दिखा रही हूँ, मेरे अपर लिप्स पे एकदम बाल नहीं है और मैं कोई भी थ्रेडिंग वैक्सिंग कुछ भी नहीं कराती हूँ। मैं इसी तरह का सलूशन अपने फेस पे अप्लाई करती हूँ, तो उसी का ये रिजल्ट है। तो देखिए आप लोग, मैं आप सभी से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।